नमस्कार आप देखरें इंडिया न्यूज आपके साथ में हूँ वंद्रास जोही खबरों की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ जहार नीम का थाना से एक बड़ी खबर सामने आ रही है प्राइबेट अस्पतार की लावरवाही सामने आई है संक्रमित ब्लड चढ़ाने से अब तक पांच लोगों की मौत हो गई है खून चढ़ाते ही तड़पने लगे मरीज अब तक पांच लोगों की जान चली गई मरने वालों में दो गर्धवती और एक बुजर्ग महिला भी शामिल है मृतक के पर जिनों ने आरोप लगाया कि कारण बताने के बजाए रेफर करते रहे करीब 40 यूनिट संक्रमित ब्लड का इस्तिमाल किया गया संक्रमित ब्लड जहां से दिया गया वो है निमकाधाना का सीता ब्लड बैक खोन चढ़ाते ही मरीज तड़पने लगे पांच मरीजों ने दम तोर दिया निमकाधाना में जानलेवा खोन मरीजों को चढ़ाया जा रहा है प्राइवेट अस्वताल की ये गोर लापरवाही सामने आई है पांच लोगों की मौत हो गई है जिनमें दो गर्ववती और एक बुज़र्ग महिलाज शामिल है परेजिनों ने भारी हंगामा किया है गुर्सा होना लाजमी है अपनों को खोया है और लापरवाही सामने आई है परश्टुपता की डेथ भी हो चुकी है तो उसके संग्यान में उच्दिकारियों के निर्देशानुसार हम नेहा क्या जे बलड बैंक पे इनके डोकुमेंट्स बगरा को सुरक्षित रख पाया है और अगे की कारवाई उच्दिकारियों को सोपी दाईगी तेसे इनके डोकुमेंट्स बगरा को सुरक्षित रख पाया है और अगे की कारवाई उच्दिकारियों को सोपी दाईगी मनु शर्मा मारे साथ जुड़ रहे हैं मनु यह जो पूरा मामला है यह कब खुलकर सामने आया है और जो संक्रमित बलड चढ़ाया जा रहा था यह सलसला कब से चल रहा था क्या इस पर कोई जाट से पहले नहीं हुई थी और अभी कितने मरीजों को यह संक्रमित बलड इतने भी बलड गए थे यानि बलड की जो यूनिट गई थी उसको लेकर के सवाल खड़े हो रहे हैं करीबन बाइस लोगों को यह यूनिट पहुचाए गई थी जिसके मात्यम से लोगों के बलड चढ़ाया यानि वहां के सरकारी ऑस्पिटिल्स के अंदर और प्राइवे का निकल करके सामने आया था नीमका थाना के रहने वाली थी नीमका थाना से उनके जब घर्वती थी तो उनके परिवार वाली लेके गए ऑस्पिटल में और उनके बलड चढ़ाया गया तो उनकी तब्लड बिगड़ने लगी बलड चढ़ाने के बाद उनको जैपूर के र हालात पैदा हो रहे हैं तो ये और लोगों एस तरह का अला पैदा नहीं वाले थरी से रहा हैं ये जोंगर यूनिट्स गई हैं अब प्रिशाशन उन सब को चिन्नित करने की कोशिश कर रहा है कि उनके क्या आलात है तो सबसे बड़ी बात है जी ड्रग कंट्रोलर जो डिपार्टमेंट होता है जो इसका लाइसेंस जाली करता है वो समय समय पर इसकी जाच करते हैं सीता ब्लड बैंक जो है नीमका थाना के अंदर प्राइवेट ब्लड बैंक है जिसके मात्यम से ब्लड दिया गया लेकिन वहां की क्या हालात है इसके उपर अभी रिपोर्ट जो आना है वो वहां के सी एमेचो को डॉक्टर नरौत्तम शर्मा है उनको सौंपी गई है दो तीन दिन के अंदर जो अपनी जांच रिपोर्ट सरकार को पेश करेंगे जे इस पूरे मामले पर पर परिजुनों का क्या कहना है कैसे उनको पता चला कि अचानक से तवियत खराब हो रही है डॉक्टर की लापरवाही है क्योंकि ये भी आरोप लग रहा है कि जब उन्होंने पूछा कि क्या परिशानी है आखिर क्यों अचानक से मरीज तड़प रहा है तो रैफर कर दिया गया बजाए इसके क्योंने कोई कारण बताया जाता परिशनों में इसी बात को लेकर क्या आक्रोश है कि सबसे पहले जब मामला सामने आ गया कि जब चिंता जनक हालात पैदा हो गए मरीजों के बलड चड़ाने के दोरा नहीं जानी आदा बलड यूनिट चड़ा उसके बाद में हालात खराब होने लगे मरीज तड़पने लगे उसके बावज़ूद डॉक्टर्स ये नहीं कह पाए कि किस कारण से हालात खराब हो रहा है उनको तुरंत आनन फारन के अंदर जैपूर रेफर कर दिया गया जैपूर म मामले खुलने लगे नीम का थाना में तब जाकर के सवाल खड़े हुए है और जब बालुमा के तो सीता बलड बैंक के खुद जो वहां के प्रशाशनिक अधिकारी है उनसे संपर करने की कोशिश की गई तो वहां के अधिकारियों ने इसके उपर कोई जवाब नहीं दिया है वह नीम का थाना के अंदर भरती हैं और जिंदिगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं यह मामला वेहत गंभीर है और क्यूंकि पर परिजनों की और से अभी यह मांग की जारी कि जहां यह बलड जहां से आ रहा था यानि जो सीता बलड बैंक का जिक्र कर रहे हैं उसे वहा हां जाकर कि उसको सीच कर दिया है और वहां से जो सैंपल्स आपर आंना बागी है क्योंकि जो नरुत्तम शर्मा वो बता रहे हैं कि अब इसकी जान चल रही है दो तीन दिन लेकिन किस तरह क्या हालाती है सब रिपोर्ट आने के बाद सामने आ पाएगा जी पांच लोगों की मौत हो गई है जिसमें दो गर्वती महिलाएं भी बताई जा रहे हैं एक नवजात की मौत हुई है लेकिन यह जो मामला अब खुलकर सामने आया है इसमें जांच की बात तो कि कुल मिला करके जो सूसरा मिल रही है उसमें से 22 अबबाएس लोगों की मौत हो चुकी है तीन लोग अभी भी ऑस्पिटिल के अंदर बरती है जो जिनके हालाद खराब है और जिनका इलाज चल रहा है इस सारे मामले को लेकर के बाकी लोगों को अभी प्रशाशन जो है च अभी भी ऑस्पिटल के अंदर नीमका थाना के अंदर अलग अलग अस्पतालों के अंदर बढ़ती है ठीक है मानुजी आप नज़र रखेगा फलाल बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए